तो अयुद्या में नावालिक से गैंगरिप मामले में पिड़ित परिवार पर सुलह करने का दबाव बनाया जा रहा है। योगी भी सक्त है और अब इस पूरे मामले में एक बड़ा बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है। करने का दबाव पिड़ित पक्ष के उपर क्या जानकर इसे लेकर? तो के वी अगर ये पूरा मामला निकल कर सामने आ है कि रात के वक्त पहुंचे कई सारे लोग और उसके बाद पैसे देने की बात हुई है। अब क्या पुलिस ने इस पर संग्यान लिया है? पुलिस की तरफ से कोई वर्जन आया है कि आप किस तरह से इस पूरे मामली को देखेगी? पुलिस को देख रहा हुआ किस तरह से पिरिट पक्ष के लोगों को सुरक्षा दे जाए? यह उनकी तरफ से किया जाना जरूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुडने के लिए के भी शुक्ला। और आयोध्या गैंगरिप मामले में आरोपी मोहीद पर बुल्डोजर एक्षिन के तियारी शुरू हो चुकी है। प्रिशासन की टीम आयोध्या में आरोपी मोहीद के खर की जमीन की नापजोक इस पर कर गई है। सरकारी जमीन पर एक इंच भी आवेद कबजा मिलने पर बुल्डोजर की कारवाई की जाएगी। इससे पहले कल पेड़ित परिवार मुख्यमंत्र योगी से मिला और आरोपी के खिलाब बुल्डोजर कारवाई की मांग की। जिसके बाद सोहावल तैसील से राजस्वा की टीम मौके पर पहुची और आरोपी अस्पी नेता मोहित खान की जमीन की पहमाईश अब शुरू कर दी गए है। अगर थोड़ा भी यहाँ पर कुछ इंक्रॉच्मेंट पाया जाता है तो फिर बुल्डोजर की कारवाई मोहित के घर बकान पर की जाएगे। इसकी का आप तक क्या कौन कौन सी जमीनों को चक किया जाएगे। यह तस्वीर आयोध्यावे हुए अधर्म और 12 साल की मासूम से हुए कौकर्म में सक्त आक्षिन की ओर इशारा कर रहा है। स्रियम योगी की मुलाकात गैंग्रे पीड़ता के परचुनों से हुई और भरोसा बुल्डोजर आक्षिन का दिया गया है। कल जो मुद्दा विधान सभा में उठा अब उसमें एक्षिन की तयारी शुरू हो चुकी है। क्योंकि स्रियम योगी खुद बोल चुके हैं इस मसले को हलके में नहीं लिया जा सकता। आपका एक्टिब मेंबर है। आपके सांसत के साथ बैठ रहा है, खा रहा है, उनके साथ चल ला है। लेकिन इस परकार के और यहां अथि पिछडी चाती से जुड़े भी एक बालिका से जुड़ावा मामला है। और इस परकार की घटिया हरकत में वह लिपता है, लेकिन तब भी उसको हलके पंसे लेने का काम होता है। आयोध्या में 12 साल की मासूम से जो घिनोनी हरकत समाजवादी पार्टी की नेता मोहिन खान ने की, जिस नेता का सीधा कनेक्शन आयोध्या से जाते समाजवादी पार्टी के सांसद अवुधेश प्रसाद से है। अब उस पर आक्शन की बारी है। सीअम योगी ने पीड़ता की परजुनों से मुलाकात के दौरान भरोसा दिया है। की कारवाई चाते हैं। मांरे साथ महाराजी जी साथ मिली और महाराजी ने सथ किया। इतना ही नहीं। महाराजी ने दिखाते हुए उस पीड़ित परिवार को तुरंत उन्होंने कहा कि उसको आर्ठिक साहरता भी लिएंगे। इसके साथ साथ जो भी अपरादी होगा उसको कठोर से कठोर कारवाई भी उत्तरपरदेश सरकार करेगी। कि विधायक अभेज सिंग ने अपनी ही पार्टी पर सवाल खड़े करते हुए कहा क्या यही पीजिये हैं आज पीजिये का कोई भी वेक्ति इस लड़की के साथ नहीं है वहां वारता हुई 12 साल 14 साल की माईनर गर्ल है औργ जिस तरीके से हैंवानों और हैंवाणियत की है दरिंदगी की है इसके खिलाब सक्ट कारवाई हो रही है यानि जिस आयोध्या में जीत पर समाजवादी पार्टी के साथ खुद अखिले शादो अपनी पीट थपथपा रहे थी वो उसी आयोध्या में हुए अधर्म पर चौतर्फा घिर चुके है क्योंकि सवाल समाजवादी पार्टी के नेता उठा रहे है सवाल पीडिये पर उठ रहा है सवाल अवधेश प्रसाद और आरोपी मोहिन खान के कनेक्शन पर उठ रहा है जिसका जवाब शायद ही किसी के पास हो लेकिन अब इंतजार मोहिन के खलाब बुल्डोजर आक्शन का है बिरो रपोर्ट न्यूस एटीव